कंचनपुर में भगवान रिसिंग के मंदिर के निकट एक माली की पुष्प वाटिका थी उसमें अनेक सुन्दर और सुगंदेश फूल होते थे माली प्रतिदिन फूलों की एक माला बनाकर भगवान रिसिंग पर चड़ाता और शेश फूलों को बजार में बेच देता इस प्राकारवसुक पूर्वक जीवन वतीत कर रहा था एक बार इंदरपुतर जैंत पृत्वी पर घूमने आया रात्री का समय था ब्रह्मन करते हुए जब आ माली की बगया के पास से निकला तो फूलों की भीनी-भीनी महक ने उसे मधोश सा कर दिया उसने बगया के सारे फूल तोड़े और उसको लेकर स्वर्ख चला गया दूसरे दिन माली की पत्मी फूल तोड़ने आई तो सन्न रह गई माली को सारी बात बताई वह भी अशर्रे करने लगा अगले दिन भी ऐसा ही हुआ वो ना तो भगवान रिसिंग को फूल चड़ा पाया और ना ही बेश सका पज़वार को भूका ही सोना पड़ा अगली रात माली ने पहरा देने का निश्चे किया वो रात बर जाकर पहरा देता रहा किन्तु फिर भी फूल चोरी हो गए जैन्त है वही सारे फूल लेकर चला जाता है कल रात तो मेरे चर्नों में पड़ी पूजा समगरी बग्या में बिखेर देना यह कह कर भगवान अद्रिश्य हो गए दूसरे दिन माली ने बगवान के आदेश के अनुसार ही कार्रे किया रात के समय जैन्त आया और फूल तोड़ने लगा वह वहाँ बिखरी पूजा की समगरी को लांगता गया इससे वह शक्तिहीन होकर वहीं खड़ा रह गया बग्या के बाहर सार्थी उसकी प्रतीक्षा कर रहा था भोर होने वाली थी सार्थी ने वापस चलने के लिए कहा लेकिन जैन्त तो वहाँ पर जड़ चुका था उसकी एदशा देकर सार्थी भी दंग रह गया तब ही वहाँ पर आकाश्वानी हुई जैन्त तुमने पौधों के पास बड़ी पूजा समगरी को लांगा है जो रिसिंग जीक पर चड़ी थी साथ ही तुमने गरीब भक्त के फूलों की चोरी किये इसलिए जब तक तुम अपने पाप का प्राइश्यत नहीं करोगे स्वर्ग नहीं जा सकोगे जैन्त कुरुकशेत्र में परशुराम यग्ये कर रहे है वह बारो वर्षुर तक चलेगा यग्ये में हजारो ब्रामन पती दिन भोजन ग्रहन करने आएंगे तुम वहाँ जाकर ब्रामनों के जूटे बरतन को साफ करो यही तुमारे पापों का प्राइश्यत है आकाश्वानी समाप्त हो तही जैन्त का मुकट और अभूशन अद्रिश्य हो गये वह एक साधारन मनुश्य के समान हो गया उसके पैर भी ठीक हो गये सार्थी को वापिस भेजने के बाद वापने पापों का दंट भूगने के लिए यगे स्थाल की और चल दिया वहाँ उसने बारा वर्षों तक भ्रामनों के जूटे बरतनों को साफ किया उसके बाद ही वापाप मुक्त होकर इंदरलोक वापिस गया इदर माली की बगया पूना फूलों से लद गई और उसकी दुन चर्या पहले जैसी हो गई